नमस्कार आप देखने हैं भारत न्यूस टीवी खबरों की परताल आपके साथ मैं हूँ अन्शुक खबरों का रूप करते हैं किशन गंज nova में एक मल्टी नेशनल केडिला कंपनी की दवा में एकस्पाइरी डेट में बदलाव का वीडियो वारल होने के बाद ज़िले के लोगों में काफी निरशा है वारल वीडियो में कैडिला की दवा के रेपर में मई 2020 के एंग प्रिंट के ओपर एक मामूल इस्टिकर लगा कर एक्सपारी डेट को मई 2022 कर दिया गया दवा दुकानदार का कहना है ऐसा स्टिकर चिपकाया हुआ दवाई पहले कभी नहीं आई उन्होंने इसके लिए कंपनी के लापरवाही कंपनी को ही जिम्मेदार ठेराया कैडिला एक मल्टी नेशनल दवा कंपनी है जिसका रोजाना का कारोबार कई करोड रुपे प्रति दिन का है ऐसे में बड़े सवाल खड़े हो रही है कि यह कंपनी तो मिनफेक्चर डेट और एक्सपारी डेट दोनों डाल लेती है लेकिन अगर उसमें स्टीकर मार दिया जाए जाए गलत काम है ना कि आप लोग जानते हो कि हमारा यह सीमांचल का इलाका एजुकेशन की कम कमी यहां पर क्या होता है कि सर में दर्द भी होगी तो डॉक्टर के पास जाओ कर तो वह पेट के दर्द की दवाई भी देदागा तो उस पर भी विश्वास करके लोग खा लेते हैं क्योंकि आप लोग इतना ध्यान देते कि कौन सी दवाई है कंसी है कैसे है तो ऐसा हुआ है कि यो दवाई के उपर जो लेवल उसके नीचे जब उपर से किसी ने आदमी ने देखा तो उसके उपर जो फाड़ा गया तो उसके नीचे डेड एक्स्पेर थी मैं जाती हूँ क कि इसकी जिम्मेवारी आखर कौन लेगा अगर किसी को कुछ हो जाता है कितनी जनसंख्या इस दवाई को खा रही है क्योंकि जैसे आप जानते हो कि अभी माहमारी का महौल चल रहा है कोई भी डॉक्टर के पास चाहों कि जिस तरह क्यों की दवाई भी दी जाती है तो नियुद्वारा है कि मेरे कि किन गज के लोगों के साथ घिलवार हो रहा है मैं पर शासन से भी ढ़ीम चाल से भी और यांके डॉक्टरों से भी अगरा हार लगातिए उसके ऊपर पूरी हमारा साथ दे और मैं मीडिया वालों का बहुत शुकर जानूँ जो छोटे से छोट है उसमें ऐसा है कि हमको जैसे लगता है जो वो जो मैंनेफेस्टिंग डेट तो सेम है 2020 का और उसमें मिस्प्रिंट होके में 22 नहीं होके में 2020 का लिखा हुआ है है कि हरएक द्वा का कम से कम ंदेड़ साल का मैं इस्टिकर चिपका हुआ हुआ है तो हमको हो इसे मिला थो यह से हम पूर्णिया से माल लिए थे हैं वह से वैसे है अब सिखत चिपका हुआ हमको तो अब है देखना ना यह वीडियो होने के बाद आपको पता चला ले नहीं पहले पता चला तो आपको तो कंपनी को वापस कर देना चाहिए नाकेग ग्रहां को देना चाहिए ना उत एक उसमें जो है कि जो माल जो रखावे तो उतना नहीं चलता है ना कुछ वाया तो अभी हम वापस करने के लिए रखा हुआ है कि मोडर्न के बारे में पता चला केरला कंपनी कोई दवाया है इसके ओपर जो प्रिंट किया हुआ है मैनिफेक्षर के अनमती से ही उसको किया जा सकता है इसके इंक्वैरी हो रहा है जो जिस्ट्रीटर लेवल जो पूरियां का है जहां से दवाव उसके यहां आया है क्या उसने अनमती लिया है मैनिफेक्षर से कि नहीं अगर नहीं होगा तो उनसे करवाएं दिलोगा